Good morning friends, GST platform के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। जी हाँ फ्रेंड्स, GSTR3B का जो हमारा नया फॉर्मेट था, जिसका फर्स्ट सेशन हम लोगों ने कवर किया था, जिसमें हमने आउटवर्ड सप्लाई और उससे रिलेटेड जो input tax credit sorry output tax का जो अमाउंट है वो किस तरीके से डिटरमाइन होगा उसके बारे में डिस्कशन किया था। आज जुड़े रहिएगा इस वीडियो के एंड तक। नए GSTR3B के अंदर जो ये एलिजिबल आईटीसी और इनएलिजिबल आईटीसी का पूरा जो तामझाम इन्होंने इस टेबल के अंदर दिया है वो भी समझेंगे। पुराने वीडियोस को आप हमारे यूट्यूब चैनल से देख सकते हैं, ऊपर आई बटन पे लिंक दिया गया है इसका जो फर्स्ट सेशन है उससे रिलेटेड। अब यहाँ आप देखेंगे अगर तो एलिजिबल एंड इनएलिजिबल आईटीसी का एक नया टेबल जो है बहुत डिटेल्ड रूप में आपके सामने दिया जाएगा। इस टेबल 4 के अंदर सबसे पहला बात है आईटीसी अवेलेबल, जो टेबल 4 कैपिटल ए के अंदर आता है। इसमें अगर आप देखेंगे तो इसमें जो सब टेबल्स दिए गए 1 2 3 4 5 6, यानी कि 6 सब टेबल्स है जिसके अंदर आप इनपुट टैक्स क्रेडिट क्लेम कर सकते हैं। इसमें सबसे पहला है इंपोर्ट ऑफ गुड्स। जो भी आप गुड्स इंपोर्ट करके लाएंगे, जिसकी आप बिल ऑफ एंट्री एग्जीक्यूट करेंगे अंडर कस्टम्स अथॉरिटीज, तो वहां पर जो भी अमाउंट ऑफ आईजीएसटी का पेमेंट होगा वो आपका इनपुट टैक्स क्रेडिट में ऑटो पॉपुलेट करके दिया जाएगा। ये अमाउंट ऑटोमेटिकली यहाँ पे आपके GSTR2B के डेटा से रिफ्लेक्ट हो जाता है। इसके बाद अगर हम लोग बात करें आईटीसी अवेलेबल, तो वहां पर बात आती है इंपोर्ट ऑफ सर्विसेज की। अगर आप इंपोर्ट करते हैं और वो इंपोर्ट जो है वो इंपोर्ट है सर्विसेज का इंपोर्ट, तो इंपोर्ट ऑफ सर्विसेज के अंदर भी आपको रिवर्स चार्ज के अंदर जो है वो टैक्स का पेमेंट करना होता है। अगर आपने हमारा पहला जो सेशन था जिसमें हमने डिस्कस किया था कि आउटपुट टैक्स लाइबिलिटी किस तरीके से जाएगी, तो उसमें आप देखेंगे इंपोर्ट ऑफ सर्विसेज से लाइबिलिटी जो है वो जनरेट करी गई थी और इसी लाइबिलिटी को फिर इनपुट टैक्स क्रेडिट में आप क्लेम भी कर सकते हैं और ये मैनुअल एंट्री होती है क्योंकि इसके लिए बिल ऑफ एंट्री का कोई यूज नहीं है। तो import of service basically supply तो है ही है, इसीलिए आपको इसके ऊपर आरसीएम का पेमेंट करना पड़ेगा। इसके बाद जो हमारे पास थर्ड कॉलम है inward supplies liable to reverse charge.
इन दोनों के अलावा यानी कि अदर देन टू अबव जो इंपोर्ट ऑफ सर्विसेज है उसके अलावा जो इनवर्ड सप्लाईज आप करते हैं जो कि रिवर्स चार्ज के दायरे में रहती है, जैसे मान लेते हैं जीटीए की सप्लाई, एडवोकेट्स की सप्लाई या फिर बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट या फिर बिजनेस फैसिलिटेटर की सप्लाईज वगैरह लेते हैं, तो वो आपको टेबल नंबर थ्री के अंदर इंक्लूड करना होता है। ये सारी चीजें होती क्या हैं, सप्लाई क्या होता है, रिवर्स चार्ज किन किन चीजों पे लगता है, और डिटेल कोर्स जो हमारा जीएसटी का लर्निंग कोर्स ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है, अगर आप उससे जुड़ना चाहते हैं तो दिए गए नंबर्स पे कॉल करके, व्हाट्सएप करके आप हमारे जीएसटी कोर्स की डिटेल्स ले सकते हैं। साथ ही साथ जो हमारी मंथली टैक्स मैगजीन आती है उसकी भी जानकारी आप इसी नंबर पे कॉल करके, व्हाट्सएप करके प्रोवाइड करवा सकते हैं। अब यहाँ आगे देखेंगे तो inward supplies from input service distributor, अगर आपका कोई इनपुट टैक्स क्रेडिट है जो आपके आईएसडी यूनिट से आ रहा है, आईएसडी यूनिट का मतलब क्या होता है, एक बड़ी यूनिट से, मैं सिंपल टर्म में आपको अभी बता रहा हूं, एक सिंपल यूनिट है कोई X Y Z limited company, उसके 500 ब्रांचेस जो हैं ऑल ओवर इंडिया में बने हुए हैं, तो जो भी amount of input tax credit इस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन के यहाँ पर एक्यूमुलेट होता है, क्योंकि कॉमन खर्चे हैं 500 यूनिट्स के, तो अकॉर्डिंगली फिर यहाँ पर आईटीसी का डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो किया जाता है। तो ऐसे इनपुट टैक्स क्रेडिट को आप टेबल नंबर फोर में अंडर आईएसडी हेड जो है वो शो करेंगे। इसके बाद ITC on domestic supplies excluding one to four, ITC on domestic inward supplies, wordings पे ध्यान दीजिए, डोमेस्टिक इनवर्ड सप्लाईज, यहां पर बेसिकली आपके जो बी टू बी के परचेजेस होते हैं जो अभी हम लोग ऑल अदर आईटीसी में डाला करते हैं, उसके लिए अब टेबल फोर ए के अंदर कॉलम नंबर फाइव जो है वो इंसर्ट किया गया है। ये आएगा auto populated from B to B data. इसके बाद आईटीसी रिक्लेम्ड, ये है एक नया टेबल, ये टेबल अभी तक हमारे पास अवेलेबल नहीं था। आईटीसी रिक्लेम का मतलब क्या, जैसा कि वर्ड हमें बता रहा है, रिक्लेम का मतलब आपने दोबारा इसे क्लेम किया है। और आप किसी चीज को दोबारा कब क्लेम करते हैं, जब आपने उसे पहले कभी रिवर्स किया होगा, मतलब आपने ओरिजिनली आईटीसी पहले क्लेम करा, फिर उसे रिवर्स किया, अब आप उसे रिक्लेम करना चाहते हैं, तो उसके लिए यहां पर सेपरेट टेबल जो है वो दिया गया है। इसको समझिएगा, ये ध्यान से क्या कह रहा है। <clears throat> ITC which was reversed in 4B small a in earlier tax period, यानी कि जो हमारे पास आईटीसी रिवर्स हुआ है कहां पर, बी फोर ए में। बी फोर ए अगर हम लोग बात करें तो ये हमारे पास बी जो कि बात करता है आईटीसी रिवर्सल, इसका कॉलम नंबर है 4 और इसका कॉलम नंबर है ए। तो ये जो रिक्लेम है ये इस रिवर्सल के रिक्लेम की बात करेगा। तो यहां पर ये जो बी फोर ए है ये कहता है on account of section sixteen two B, that is goods और services not received in the current tax period. अब देखिए यहां पर क्या कहानी है। लेट सपोज आपने थर्टी फर्स्ट जनवरी 2023 को कोई माल परचेज किया, आपके सप्लायर ने थर्टी फर्स्ट जनवरी 2023 को डेट ऑफ इनवॉइस बनाया और वो माल जो है वो डिस्पैच कर दिया। लेकिन आपके पास ये माल पहुंचा कब? ये माल पहुंचा 5 फरवरी 2023 को। अब सिचुएशन क्या होगी, जब ये सप्लायर अपनी जीएसटीआर 1 भर रहा होगा जनवरी महीने की, उस जीएसटीआर 1 में ये इस पर्टिकुलर इनवॉइस को जिसकी डेट है 30 जनवरी या 31 जनवरी 2023 वो तो डालेगा। जैसे ही वो जीएसटीआर 1 में इस इनवॉइस को अपलोड करेगा, आपके जीएसटीआर 2B में जो हमारा जनवरी 2023 का जीएसटीआर 2B होगा उसमें वो डेटा रिफ्लेक्ट करेगा। 2B में जब वो आपका इनवॉइस जो है वो रिफ्लेक्ट करेगा तो आप एक चीज को समझिए, जो हमारे पास ये टेबल था टेबल फोर ए फाइव, अब मैं यहां पर इसे थोड़ा सा हटाता हूं ताकि आपको चीजें फिर से क्लियर हो पाए। अब यहां पर टेबल फोर ए फाइव जो है ITC on domestic inward supplies, यहां पर वो जनवरी महीने का इनवॉइस जो है वो भी ऑटो पॉपुलेट होता है, ठीक है। अब जब ये ऑटो पॉपुलेट हो रहा है तो क्या आप उसका इनपुट टैक्स क्रेडिट क्लेम कर सकते हैं? एज पर सेक्शन 16 2B आप नहीं कर सकते, क्योंकि आपने एक्चुअल रिसिप्ट ऑफ गुड्स जो है वो अभी तक नहीं किया था। तो इसीलिए अब गवर्नमेंट ने यहां पर सेपरेट रिवर्सल बनाया है। किस तरीके से? आप पहले जो ऑटोमेटिकली अमाउंट यहां आ रहा है जनवरी महीने की, जब आप थ्री बी भरेंगे तो वो फिगर जो आपका जनवरी का है लेकिन रिसीव हुआ है कब, फरवरी में, उसे आप मैनुअली वो बी फोर ए के अंदर रिवर्स कीजिए, मतलब टेबल फोर बी फोर ए के अंदर रिवर्सल जो वो है किया जाएगा। और फरवरी महीने में जब आपके सारे कंडीशंस फुलफिल हो चुके हैं तो आपको रिक्लेम करना है टेबल नंबर फोर सिक्स ए के अंदर। तो ये रिक्लेम और रिवर्सल वाला जो है ये काफी खतरनाक टेबल जो है वो डाला गया है, बहुत टेक्निकली आपको समझना होगा।
अगला है ITC which was reversed in B four B in earlier tax period. यहां पर भी ध्यान रखिए, अर्लियर टैक्स पीरियड जो है ये वर्ड यहां पर लिखा जा रहा है। अब बी फोर बी अगर हम लोग बात करें तो हमारे पास जो ये बी फोर बी की कहानी चल रही है ये कुछ इस तरीके से चल रही है। ये है हमारे पास बी और इसका जो हमारे पास फोर है ये, और इसका बी कॉलम है ये। रिवर्सल अगर यहां हो रहा है इस कॉलम में तो इसका रिक्लेम कहां होगा? इसका रिक्लेम होगा टेबल सिक्स बी में। अब पढ़ते हैं रिवर्सल किस चीज का। On account of second proviso to section sixteen two, ये बेसिकली बात करता है 180 डेज के अंदर अगर आपने पेमेंट नहीं किया और 180 डेज के बाद आप पेमेंट कर देते हैं तो आपको रिक्लेम करने का ऑप्शन मिलेगा। लेकिन जब आप पेमेंट नहीं करेंगे तो आपको पहले रिवर्स करना होगा और जब आप पेमेंट करेंगे तो आप उसे रिक्लेम कर सकते हैं। तो बेसिकली टेबल सिक्स और टेबल फोर जो है वो आपस में जुड़े हुए हैं थ्रू सेक्शन सिक्सटीन। इसके बाद जो हमारे पास थर्ड रिवर्सल और रिक्लेम की बात आती है वो है ITC which was reversed in B four C in earlier tax period. B four C की अगर बात करें तो यहां पर बात आ रही है अदर रिवर्सल की। इन दोनों के अलावा और कोई सिचुएशन बनता है जहां पर आपका आईटीसी रिवर्सल है बट रिक्लेम का ऑप्शन आपको मिलने वाला है तो वो आप इस पर्टिकुलर सेक्शन में डालेंगे। यानी कि जो ये हमारा आईटीसी रिवर्सल के अंदर अदर्स है, ये एक बार तो आपको रिवर्सल करा रहा है, लेकिन यहां पर आपके पास रिक्लेम का ऑप्शन जो है वो मिलने वाला भी रहता है, इसीलिए ध्यान से काम करना है। इसके बाद जो हमारे पास बच गया वो बच गया आईटीसी रिवर्स्ड। ये आप रूल 42, 43 और रूल 38 के अंदर जो आपका रिवर्सल है वो आपको करना है। सेक्शन 17(5 के अंदर जो इनएलिजिबल आईटीसी है, चूंकि ये ऑटो पॉपुलेट हो रहा होगा इस पर्टिकुलर टेबल में, तो उसे आपको सेपरेट दिखाना है। जो आपका क्रेडिट नोट के रिस्पेक्ट में है, ये न्यू टेबल इंसर्ट किया गया है जहां पर पहले आपको ऑप्शन नहीं मिलता था कि क्रेडिट नोट अगर आया है तो उसका amount of input tax credit जो है वो कहां जाएगा, तो उसके लिए यहां पर सेपरेट टेबल दिया जा रहा है। इन दोनों का जो समेशन होगा या जो एडजस्टमेंट करने के बाद अमाउंट बचेगा net ITC available A minus B, ये फिगर आपको लेकर के चलनी है जो आईटीसी आपने अवेल किया है या क्लेम किया है, अगर मैं सही से टर्म यूज कर लूं तो ये जो आईटीसी है ये आपका थ्री बी में आएगा। इसके बाद बात आती है amendment to details of ITC available and ITC reversed furnished in earlier tax period. जब भी जीएसटीआर थ्री बी में अमेंडमेंट की बात करते हैं तो अमेंडमेंट कभी भी करंट टैक्स पीरियड का करंट टैक्स पीरियड के थ्री बी में नहीं हो।
चाहे वो सेल्स का अमेंडमेंट हो चाहे वो आईटीसी का अमेंडमेंट हो। अमेंडमेंट जब भी होगा वो अर्लियर टैक्स पीरियड में कोई गलती हुई है उसी को ठीक करने के लिए ऑप्शन मिलेगा। लॉजिकल भी है, अभी तो रिटर्न इस महीने की फाइल नहीं करी तो गलती कहां से मालूम चलेगी। तो अर्लियर टैक्स पीरियड के अंदर कोई गलती हुई तो उसको आप ठीक कर सकते हैं। इसके लिए इन्होंने फोर ए के अंदर टेबल ए दिया है, अमेंडमेंट टू आईटीसी अवेलेबल। जो आपने जनवरी महीने की हमारे एग्जाम्पल में आईटीसी जनवरी की थ्री बी में डाला, उसमें कुछ गलती हो गई है तो उसके अंदर अमेंडमेंट आप कर सकते हैं, जहां पर आपसे पूछा जाएगा कि tax period to which it pertains, कौन से पीरियड में आपसे गलती हुई थी, वो ड्रॉप डाउन यहां आएगा, आपको यहां सिलेक्ट करना है जनवरी 23। इसके बाद जो डिफरेंशियल टैक्स है, डिफरेंशियल टैक्स का मतलब tax payer will be able to see the tax period to which the amendment pertains. यहां पर जो है वो दिखाया जाएगा जहां पर अमेंडमेंट जो है वो अवेलेबल है। Tax payer will be able to select the sub category of ITC available to be amended from the drop down menu. तो यहां पर काफी सारे ऑप्शंस जो हैं वो भी आपको पोर्टल पे दिखाई जाएंगे। अगर मान लेते हैं कि आपने जनवरी महीने में जो इनपुट टैक्स क्रेडिट क्लेम किया था वो किया था दस हजार रुपए का, जबकि आपको क्लेम करना था बीस हजार रुपए का, तो डिफरेंशियल कितना रहा आईटीसी का, दस हजार रुपए। वो फिगर आपको यहां पर डिफरेंशियल अमाउंट जो होगा वो यहां फीड करना है। अब यहां बात करते हैं जो आईटीसी रिवर्स करना है उसमें अगर कोई गलती हो गई है तो उस रिवर्सल को भी आप यहां पर सेपरेट तरीके से अमेंड कर सकते हैं। रिवर्स करना था दस हजार, कर दिया आपने बीस हजार, दस हजार रुपए एक्स्ट्रा रिवर्सल हो चुके हैं अगर, तो वो रिवर्सल आपको इस पर्टिकुलर फोर ए बी में फीड करना है। तो आईटीसी में ये दो टेबल जो हैं वो इंसर्ट किए गए हैं जिसमें अमेंडमेंट और आईटीसी रिलेटेड डेटा जो है वो कैप्चर किया जाएगा। अब इसके बाद बात आती है पेमेंट ऑफ टैक्स की। तो पेमेंट ऑफ टैक्स के अंदर जो पहले चीजें दी गई थी उसी पैटर्न पे अभी आपको देखने को मिलेगा, इसमें कोई भी चेंज जो है वो नहीं किया गया है। तो ये पांच टेबल्स के साथ हमारे पास new format of GSTR three B जो है वो अवेलेबल हो चुका है, प्रपोज कर दिया गया है। जैसे ही ये नोटिफाई हो जाएगा या इसके फाइनल फॉर्मेट्स आएंगे पोर्टल पे, आपको और भी जानकारी जो है हमारे यूट्यूब चैनल से मिलती रहेगी। इसीलिए जुड़े रहिएगा हमारे चैनल के साथ। नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिया गया है उसे प्रेस कर लीजिए, साथ में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिएगा ताकि वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक रेगुलरली पहुंचती रहें। Thank you and have a nice day.